कि लंच अपना हो गया है और टाइम क्यों रहा है जुआ है कि नहीं यार कि वाई शाम के साड़े तीन हो गया है तो अंधेरा तो पक्का हो जाएगा हम जी भी जा रहे हैं जैसे मैंने आपको बताया था थोड़ दर पहले जी भी तीरतन मेली में पड़ता है और लग जाएग प्रता छुके नहीं अजित का दान प्रतान हो चुके एमांश्यू आगे ड्राइवीश्य जी थो फूरब यह टोड़ा यह ज्यूरा यह मेरा महत्र ही अगहाई है जो दिक्कात कर ने तो दूसरा वाला मिल नी रहा ब्लाक व्ला तो जो मिलिए गदेन ट्लिए में जुड़ वाली जोवान वाले लोग प्रोते हैं, सुनियों है, वाकी है कि यही रोड श्पीती जाता है, मन दो गरा श्पीती चले हैं लेकिन हमारे पास एटिवास गाड़ी है, ऐसे चली जाएगी है, कोई दिक्कत नहीं है, कपडे नहीं है, कोई नहीं है, कोई एक तो कपडे, प्लस कार जो हमारे पास है, यह थोड़ा सा स्पीती के लिए अंडर पावर रहेगी, क्यों जोट बोले, बाकी तो सबड़ी है हम अजी, यह देखो, आगे दूए गाड़ी में से, अब तक तो हमने सुनाता है, जब गाड़ी गाड़ी के ब्रेक फेल होते हैं, जब बाइदे लिटरली इसले ब्रेक लिया था, कि बड़िया लगा है, जब बाइक रह पर चला रहे होते हैं, तो ब्रेक पेल तीसकी पक् आपने जो गाड़ी चलाए हो जडाए हो तीसरे चौथ हे डीड़ी को दूसरे से नीचे डार मत गाड़ी को, तूसरे कर यह ब्रेक लिए टादी नीगे टाही था यह था एंद है, माला मुझी बाइक का इतना आडिया नहीं था, लेकिन दूसरे पर चला सरे से यह बाइद तीरे चलाओ फिर और बाइस में ब्रेक फेल आने वाला है अब भी नहीं सॉरी अब टो टाइम लगे या बुलेट के वे ब्रेक फेल बाई ऐसा है अब अब होगी मोटर व्लॉगिंग ठीक है तो अब मैं शूस निकाल रहा हूं मैं शूस पहन हुआ पिर मोटर व्लॉगिंग करते हैं शूस पहन के और एक सुक पर जैगेट पहल लूगा है हैलमेट और इस बार मैं माइक चेंज करा है देखते हैं उसकी अवास केसे आती है त्यारी हो रही है बाइक चलाने की पुलट अब चली कह थोड़ा सा मन कर रहा है बाइक चलाने का ब्रेक गरम होगी तो इसक सब्सक्राइब कर लेंगे तब तक मैं बाइक चला लेता हूँ जलोरी पास आएगा जाड़ी ले लूँगा तो भाई माउंट मैं लिया है अब होगी मोटर व्लोगिंग चालू चलो बहुत अब बैठो अब मैं सब्सक्राइब करता हूं तो भाई माउंट में कैमरा फिट हो गया है चले जाब ही चलो मिलते हैं तोड़ देर मैं चलो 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 अरे यह किसका एक्सिदेंट हो गया भाई बहुत गंदा एक्सिदेंट हुआ है कि यहां पर थोड़ा सा समल के चलना पड़ेगा वाई एक तो कहना रोड बहुत अच्छा बनाऊ है विच इस गुड़ बट थोड़ा सा समल के चलना पड़ेगा थे कि अच्छा निया चैल से जो ने डिसेजन लिया था ना कि हम जीपी जाते हैं तो मतलब इतना भी पास नहीं है यार अच्छा का सा टाइम लग रहे हैं सुबगा दस ग्यारा ग्यारा वज निकले थे चैल थे अभी शाम के ने कहले से पांच बज गया है पांच साड़े पांच और अभी तक हम अन्नी भी नहीं पहुंचें अन्नी से अन्नी एक जगह हमा चल में वहाँ पर रस्ता रहा है उसका जो कट रहा है अलग से एक रस्ता कट रहा है जलोरी पास के लिए जो जी भी के लिए रस्ता है और अभी तक अन्नी भी नहीं है रहे भाई रोड देखो बाई एक बार एक नम पर रोड है बाकी मैं तुम्हें बता दू कि जो बाई कि मैं चला रहा हूं न इसकी जो कि पीछा वाली ब्रेक होती है कि वो ब्रेक जो है धूआ करें लोगर्ए काफी स्ञाश्य कि तो मैं उस ब्रेक काम की कर रहा हूं और आगे में ब्रेक को ज्यादा यूज़ कर रहा हूँ बट मैं बहुत ही धीरे चला रहा हूँ 20 की स्पीड पर क्योंकि ऑफिसली डाउन हील है तो धीरे चलाना पड़ेगा हां जी कैसे लगा आपको ये बाइक राइटिंग मजाता है इसमें कहा है ना पूरा एक तो मौसम इतना अच्छा है कि एकदम ठंडी ठंडी हवा लग रही है और अपने मतलब काफी हलका फील होता है मजा आता है बट यह कि भाई मैं वोटो व्लागिंग तो कंटीन्यू नहीं रख पाऊंगा लेकिन कभी कभी मोका मिलेगा तो छोड़ूंगा भी नहीं यह कि अपने 50-60 किलोमेटर 100 किलोमेटर तक ठीक है अगे तो अपन के बसकी तो नहीं है हां फोर विलर कितनी मर्जी चलवा लो नॉन स्टॉप 500-1000 किलोमेटर जितना मर्जी लेकिन बाइक पर नहीं है अपने बसकी है तो अब नीचे उतर रहा है हलका- तो टैंपरेचर हुआ है डाउन यानि की छोड़ी जो हवा है वो थोड़ी सी गरम होने लगी है यहां से जलोरी पास में गया हूं यहां से जीबी गया हूं में एक बार लेकिन याद नहीं है वो कट है किदर जो इस रोड को जीबी के लिए कनेक्ट करता है कि अधिरा होने वाला है लेकिन पता नहीं टाइम क्यों लग रहा है जब को अच्छा धीरे भी तो चल रहे हैं यार रहा हूं जो धीरे चलने के नुकसान भी फायदे भी समझ न्यारा करे तो करे क्या तेज़ चलाएं तो धिक्कत धीरे चलाएंगे तो लेट पहुचेंगे कि Vocês तेज़ चलाएंगे घाएं गर्ली रूस काफ़े काफर चांशीज़ें गिरने गए लिकिन के दिनी है वी लेटकोछ जाएं कि एक्चली इसके ब्रेक काम नहीं कर रहे हैं पीछे वाले इसलिए बहुत दीरे दीरे चलानी बढ़ रहे हैं और अजे भाई काफे ठगे हैं तो मैंने सुझा चल कोई बात नहीं है थे भाई आप बैठो गाड़ी में मैं चलाता हूँ वैसे भी मेरा मन कर रहा है बाइक चलाने का मोटर व्लोगिंग करने का तो एक और बाप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि मोटर व्लोगिंग ज़्यादा सूट करती है मेरे पे या फिर नॉर्मल व्लोगिंग नॉर्वल ट्रे जिसे क्यों चला रहे हैं लेकिन समझ नहीं आ रहा है लगता है मेरे युजी से दीरा चला रहे है चला कोई नहीं है आप अप यह चेस्ट मांट मेने पहने हो आना जी धीला हो गया था कि यह कट आगया वह पीछे दना भी कट आपने टाइम लेप्स में देखा हुआ जो सीधा सीधा जा रहा था वह जा रहा था पुरा रामपूर स्पेटी वगएरा कि नौर वैली के लिए लेकिन अब जो में दूसरे रस्ता पर यह थोड़ा रस्ता चोटा हो गया है रिस्क कि यह देखो भाई ऐसा रोड़ा आप जो है अब यह सीधा जलोरी पास जा रहा है और उसके बाद जीबी तो जो सबसे जब बड़ी प्राब्लम है वह है कि इस पर चड़ना भी मुश्किल है रोतरना भी मुश्किल है अगर आप जीबी जीबी जो जलोरी पास है उसके सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट गिर में उपर चड़ेगी आपकी कार हो या शायद बाइक भी क्योंकि मैंने तो बाइक नहीं चलाई उस पर वट मैं दो हजार उन्नेस से अठरा उन्नेस में कहा था शायद 2019 में कहा था जलोरी पास यहीं से इसी सेम रस्ते से तो मैं लेकी कहता यह शेवरेले बीट और पेट्रोल में वो कार दी भाई कम से कम साथ 8 किलो मीटर वाने उसको जो है फर्स्ट गेर में चलाई सोचो जस्ट इमेजिन साथ आठ किलो मेटर तक फस्ट गेर पर चलाना कितना टॉफ होता है तो अभी तो अपने पास एटी आउस है तो एटी आउस में तो फिर भी ठेक ठक पावर है यह प्राब्लम है यहां पर देखो पर अब ट्रक्स पर बहुत चला भी वह तेज रहां भई शयोडि रिवर कौन से नीचे को को रिवर नीचे मेरे राइट में यह मैं कि देएज Allah उस तरफ से यह नहीं है नीवकार देख सब्सक्राइब लेकिन इतना मुझे पता है कि यह तीर्थन रिवर तो नहीं है यह और बहुत धूल मट्टी है दे रिपर मुझे नहीं पताता है मोटर व्लॉगिंग में यह नुक्सान भी होता है हेट कि हम तो हमिशा से से कार में बलग हमकरी कार में बेट के बाइक पर तो इंधिक बड़ी धूल मट्टी उड़ती है यार, लोग लदाफ में कैसे कर लेते हैं लदाख स्विती या कोई भी धूल मट्टी वाला इरिया लदाख स्विती तो पूरा है कि डेजर्ट है, तो धूल तो होँआ पर होनी ही होनी है, यह देखो यार, अगर तुम को नीचे र दिख रहा और क्या नहीं दिख रहा कि पता नहीं राइट बुढ़ना है लेफ्ट बुढ़ना है कि पता करना पड़े गए हैं अब तो भाई ये कोई टाउन है है कि सुनी क्या नाम था नहीं सुनी तो अभी आएगा अन्नी ये सुनी है फिर अन्नी कौन सी जगह है यह पूस्ता हूं किसी से मैं रोक के जमांशू भी आगया है मेरा आगे चल रहा है बहुत ही नहरो रोड से यार यहां पिला में मुझा लूहुरी यह लूहुरी है और आ जां अगी आएगा अन्नी मेरा एक मेरे कसेन सायुध उसका स्काराइण रहता है अननी में उसने बताया था यह दूसरी बार जांगा है जन नी लूहुरी अन्नी अन्नी से जलोरी पार जलोरी इस जीपी तो यह कुछ प्लैन है ऐसो और बेंबाल कि क्योंड आउब रोधाय रात में केम्पिंग लोकेशन कहा ही डूड़ेंगे ना तो यही दिख करें रोड आफ सही हो गया रोड थोड़ा नाइस अन्नी के बाद जलोरी पास की जो चड़ाही है वो स्टार्ट जाएगी तो वहाँ पर मैं गाड़ी चला हुआ क्योंकि हमान्शू भी चला सकता है लेक तो वहाँ से फिर मैं वापस कार ले लूँआ बस यह बाई आज का ब्लैंड तो वही ऐसा है रात हो चुकी है मोसम हो रहा है एक नंबर मजा आ रहा है बाइक लाने में धंडी धंडी हवा चल रही है और कैशी है बुलेट ने समा मां दिया है राकी में है जैसे मेरे को लॉंग टूर पर बाइक से आदत नहीं है लेकिन मजा आ गया मुझे मैं कर नहीं सकता है नहीं कर सकता इतना लंबा बट अभी तो फिलाल मजा रहा रहा है अभी 20 किलोमेटर बाद मैं दे दूँगा बाइक आजे को वापस पिछली बार जमाया था तब मैं व्लॉग बनाते ही नहीं था दो और अठार रहा या उन्निस की बात है तो रात में तो भाई है मैं क्या ही दिखा हूं आपको जब जलोरी पास की स्टार्टिंगों की चड फ़काता हूं अपको यह उससे पहले अन्य आता है तो मंंनी में मिलता हूं आपको एक के काम करता हूं अन्य में सही रहेगा चलो मिलता है तो भाई हम पोच गें अन्य और टाइम हो गया साठे साथ बच गये शाम के 17.59 और यह कुछ ऐसा है यहां पर अन्य यह बस टीन डि तो प्लाइन उदर गई है चल लेगा है सो गाइस हम अनी से निकल चुके हैं अनी में हमने थोड़ा सा स्नेक्स वगरा चिप्स वगरा उठा लिए खाली है रस्ते के लिए रख लिए तो आप अनी से कितना भी दिखा रहे है और आगे मैंशू 42 GB 42 GB है यहां से तो भई 42 km gb है यहां से जलोरी पास से जीबी के बीच में 15 km अपने जलोरी पास किती किलो मेंटर बाद आजाएगा कि अधिन 20 किलो मेंटर कम से कम 10 km की तो चड़ाई होगी तो ऐसे देखो टाफ है तोड़ा सा लेकिन करते हैं कुछ यह देखो भाई जलोरी पास जाते हुए क्या तगडी लेंड्स लाइड हो रखी है पीछे से गाड़ी आ रही है निकुलना पड़ेगा अरे भाई सब्सक है फिर कि एक सराय न की रृट जा देख भाई भाई और होगज भाई ओर तो पंधरास सप्ने प्सक्राई इस कि आसे मुआ इंचाई तो धुछ रचाई की है पहत गुंदि लेंड्सलेट कि क्या है किया इंग पैस टू ए निघ्म का न सेंग मेंजिया तो ए पंशिये आ वाइ देखो कांड हो गया तॉक तो गीजा पांड पांड हो गया तॉक तो पूरा बंदे मापे पुरा निक देख लग तो कोई दूसरा रोड पूरा नहीं पुरा के लिए ग। तो क्या करा जाए बता हो तो आगे कोई रहने की जगह है भाँ देन बंद है ना रहे चालना पढ़ना देड देगिए अच्छा काजी का इसाइड में दुबा के आगे चलना पड़ा है फिर उपर खनाग में बहां आए रहने का उससे पहले नहीं है तो वापस अन्नी चले जाए अन्नी पिर आप तो नहीं जाओ नहीं है पिश्वास तो आगे कोई ने कोई पता में जाएदा आपको बहुता पता करके क्यूंकि आपको बात क्या जाएड नियुक्त हुआ पिश्वास आपके चल रहा है था जालो तो बाई यह बारतल आप जो मने आपको दिखाई उसले दिखाई यह टेक्सी वाले भाही थे बहुत अच्छे थे इन्होंने का मैंने डेलन नंबर देखके आपको रोग बाए क् जारे हो कि इसको क्रॉस करने करें और यह सही बात है वे जी भी जाना है उसे क्रॉस करके इंड़े कर आज दिन में एक्सिडेंट हुआ है और गाड़ी इस तरीके से वहाँ पर पल्टी है यह टेम्पू ट्रवला पल्टा है कि रोड पूरा जाह में और रोड खुले का जब क जगा थी गाउंसा था अगर बात अगर इतनी सीरियस है तो करते हैं भी बैट की डिसाइड और याद वापसन नहीं चल लिए यह है जंगल हमारे साथ जो अजे है दूसरा वो पाइक पर आ है अब तो टेंट भी लगा सकते ना क्योंकि यह पूरा फॉरेस्ट एरिया और य इसलिए मुझे आपको रोग दिया बाकी आपको विश्वास नहीं तो आगे जाके देख लो तो देखते हैं गाई जैसे को बताता हूं फिर अपडेट करता हूं पहले अज़े को बलाते हैं वापिस और फिर बैट के डिसाइड करते हैं करना क्या है तो भाई सीन ऐसा है कि अभी हैं है हम अनी में है तो हम जा रहे ते Hindi जैसारी पास लेकिन हमारे साथ को गहाए घंड की जलोरी पास का रस्ता बंड़ा लैंस्लाइट की वज़ास है तो फूरा रोडब-व्लोक है तो सुबर सदूर्स था करने और सुब पहले हम को जाये जे यह बात ऑट हुई है स तो शुकर है हम आगे नहीं गेते पहले हमको किसी ने रोक लिया और हम बच गए तो बहुत गंदे फंस जाते बहुत ज्यादा गंदे बता रहे हैं कि काफी गाड़ियां फंसी भी यह उपर तो तो फिर हम अन्नी में हमने स्टे कर लिया अन्नी में मारा फ्रेंड रता है उस इने काफी हल्प गड़ी और हम अन्नी में इस टेकर रहे हैं कितना खतर नाग है कितना स्टीप है लगो यार कैसे लगे जाएंगे इसके पर यार तो इनकी गाड़ी रुग गया है यहां पर क्योंकि इतना ज्यादा स्टीप है और गाड़ी की क्लश प्लेट गरब हो गया ह औरे भाई साब बहुत के लगड़ी इतना स्टीप है यारे तो अपेसे तो सिर्फ पहले गएर पर गाड़ी रहे तेखो